हे गाइस, आइए एक नजर डालते हैं कि प्राचीन नक्काशी को कैसे डिकोड किया जाता है और इस वीडियो के अंत तक आप महसूस करेंगे कि इन देवताओं को समझना हमें पूरी तरह से नई खोजों की ओर ले जाता है, जो कि नजरों के ठीक सामने छुपी हुई हैं। यह भारत के दारासुरम में ऐरावतेश्वर मंदिर है। इतिहासकारों का मानना है कि इसे लगभग 850 साल पहले बनाया गया था। आइए इस देवता को देखें और यह समझने की कोशिश करें कि इसका क्या अर्थ है। यह सिर्फ एक पुरुष देवता की तरह दिखते हैं जिसके हाथों में दो फूल हैं। यदि आप भारतीय शास्त्रों को पढ़ते हैं तो आप महसूस करेंगे कि यह सूर्य देव हैं जो सूर्य का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब 10 फीट की दूरी के भीतर मंदिर की दूसरी तरफ हम उसी सूर्य भगवान को फिर से खुदा हुआ देख सकते हैं। यह एक दुर्लभ दृश्य है। एक ही देवता को दो बार उकेरा गया है, एक दूसरे के करीब। प्राचीन बिल्डरों ने 10 फीट की दूरी के भीतर एक ही भगवान को दो बार क्यों तराशा? बेशक मानक उत्तर काफी सरल है। यह एक हिंदू मंदिर है और धार्मिक पूजा के लिए हजारों देवताओं की नक्काशी की जाती है। यह मेरे लिए संतोषजनक उत्तर नहीं है, क्योंकि मैंने हमेशा तर्क दिया है कि प्रत्येक नक्काशी एक विशिष्ट कारण के लिए की गई थी, इसलिए मैं उनमें से प्रत्येक पर करीब से नजर डालता हूँ। यहाँ ये दो नक्काशियाँ साथ-साथ हैं। आप चाहें तो पॉज बटन पर क्लिक कर सकते हैं और उनके बीच के अंतर को जानने की कोशिश कर सकते हैं। आपको क्या मिला? बाईं ओर की नक्काशी से पता चलता है कि फूल अभी खिलने लगे हैं, पंखुड़ियों को देखें। दाईं ओर की नक्काशी फूलों को पूर्ण रूप से खिलते हुए दिखाती है, पंखुड़ियां खुली हुई हैं। प्राचीन वैदिक ग्रंथों में सूर्यदेव को दो कमल के फूल पकड़े हुए दिखाया गया है। कमल सुबह के सूरज में खिलना शुरू हो जाता है और शाम को सूरज डूबने तक खिला रहता है। तो यह नक्काशी सुबह के सूर्य का प्रतिनिधित्व करती है और यह नक्काशी शाम के सूर्य का प्रतिनिधित्व करती है। तो अब हम इन दो नक्काशियों का अर्थ समझ गए हैं, लेकिन हम केवल रहस्य की सतह को खरोच रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सूर्य देव की नक्काशी घोड़े के ऊपर की गई है। क्या घोड़े के नीचे भी कुछ उकेरा गया है? साधारण आगंतुकों की आंखों से छिपे हुए इस देवता को नीचे उकेरा गया है। वह कौन है? उनके बालों और उनके द्वारा धारण किए गए हथियारों से उन्हें काल भैरव नाम के एक देवता के रूप में पहचाना जा सकता है।
यदि आप इन भगवान की मानक व्याख्याओं को देखें तो यह कुछ हद तक सरल है और इन्हें भगवान शिव के उग्र या भयावह रूप के रूप में जाना जाता है। लेकिन इन देवता को गहराई से देखने से पता चलता है कि काल शब्द का अर्थ है समय और भैरव शब्द तीन शब्दों में विभाजित है, निर्माण, पालन और विनाश। तो काल भैरव का वास्तविक अर्थ है शाश्वत समय पालक। अब हम इन तीन नक्काशियों का अर्थ जानते हैं, लेकिन हम अभी भी ये नहीं जानते कि इन्हें क्यों तराशा गया है। इन तीन देवताओं के बारे में सोचें, सुबह का सूर्य, शाश्वत समय पालक और शाम का सूर्य, वे संभवतः क्या बता रहे हैं? ये घोड़े बीच में क्या कर रहे हैं? अगर आप एक कदम पीछे हटें और पूरी तस्वीर देखें तो दोनों तरफ के घोड़े इन दो पहियों का उपयोग करके पूरे मंदिर को खींच रहे हैं, जो एक रथ के आकार का है। इन पहियों को यहाँ क्यों केरा गया है? सिर्फ सजावट के लिए? ऐसा हो ही नहीं सकता। आइए तीलियों की संख्या गिनें। प्रत्येक पहिए में 24 तीलियां हैं। मानिए या ना मानिए, ये दो पहिए एक प्राचीन घड़ी बनाते हैं, एक धूप घड़ी जो अब तक कई सदियों से अनदेखी पड़ी है। कोई नहीं जानता कि यह एक धूप घड़ी है। भले ही ये सभी नक्काशियां समय पालक, सुबह का सूर्य और शाम का सूर्य विशेष रूप से संकेत करती हैं कि यह एक धूप घड़ी है। ये 24 तीलियां दिन के 24 घंटों को दर्शाती हैं। इस पहिए का उपयोग सुबह और इसका उपयोग शाम के समय किया जा सकता है। अब आप जानते हैं कि प्राचीन बिल्डरों ने सुबह के सूर्य को इस पहिए के ऊपर और शाम के सूर्य को इस दूसरे पहिए के ऊपर क्यों उकेरा। एक अन्य वीडियो में मैंने पहले ही आपको कोणार्क की सूर्य घड़ी के बारे में बताया है, तो मैं आपको फिर से वही जानकारी देकर बोर नहीं करूंगा, लेकिन एक बार वास्तव में जल्दी से देखते हैं। प्रत्येक तीली के बीच का कोण एक घंटे का प्रतिनिधित्व करता है और 60 मिनट को 10 मोतियों में विभाजित किया जाता है, जो विशेष रूप से वर्तमान समय को 6 मिनट की सटीकता तक दिखा सकता है। मैंने स्थानीय लोगों और पुजारियों से पूछा है, लेकिन कोई नहीं जानता कि यह एक धूप घड़ी है। इंटरनेट पर खोज करने से भी हमें कोई परिणाम नहीं मिलता है, जिसका अर्थ है कि मैंने अभी इस धूप घड़ी की खोज की है। इतिहासकार हमें बताते हैं कि भारत में सबसे पुरानी धूप घड़ी कोणार्क मंदिर में मौजूद है, जिसे लगभग 1250 ईस्वी में बनाया गया था। हालांकि इस मंदिर का निर्माण कोणार्क मंदिर से 100 साल पहले 1150 ईडी में हुआ था। इसलिए मुझे लगता है कि मैंने अभी-अभी भारत की सबसे पुरानी धूप घड़ी की खोज की है। यह काफी अच्छी खोज की तरह लगता है, लेकिन आइए हम लगभग 800 साल पहले के समय में वापस जाएं।
यह एक सामान्य ज्ञान रहा होगा। एक आगंतुक मंदिर के चारों ओर घूमता होगा और सूर्य भगवान को देखता होगा और तुरंत पहचान जाता होगा कि ये पहिए समय बताते हैं। जैसे आज हम अपनी घड़ियों को देखते हैं, वैसे ही वह समय की गणना करता होगा और चला जाता होगा। फिर भी इतिहासकार हमें बता रहे हैं कि 800 साल पहले भारत में ज्यादातर लोग अशिक्षित थे और मिट्टी की झोपड़ियों में रहते थे। पुरातत्ववेत्ता जिन्होंने इन सभी नक्काशियों का दस्तावेजीकरण किया है, वे हमें बताएंगे कि इन देवताओं को अंधविश्वास से उकेरा गया था और इनका कोई वैज्ञानिक अर्थ नहीं है। देखिए, हर प्राचीन भारतीय मंदिर में बहुत सारे छिपे हुए रहस्य हैं जो नजर के सामने ही छिपे हुए हैं। यदि आप देखना शुरू करें तो आप समझ सकते हैं कि ये शानदार नक्काशियां क्यों बनाई गई थीं। उदाहरण के लिए इस छोटे से आदमी को देखिए जो घोड़ा और रथ चला रहा है। सुबह के सूर्य के नीचे इस आदमी ने अभी अपना दिन शुरू किया है और उसके बाल अच्छी तरह से कढ़े हुए हैं। वह मुस्कुरा रहा है और उसका एक पैर दूसरे के सामने है। शाम के सूर्य के नीचे वही आदमी भौएं चढ़ाता है क्योंकि वह थक गया है, उसके बाल खराब हो गए हैं, उसके पैर दूर दूर हैं, उसका एक हाथ उसके कूल्हों पर है और वह घोड़े से दूर देख रहा है क्योंकि उसका दिन खत्म हो गया है। यदि आप इस मंदिर में जाते हैं तो हाथियों को भी देखें। वे आपको इस बारे में बहुत अधिक जानकारी देते हैं कि प्राचीन निर्माता वास्तव में हमें क्या बताने की कोशिश कर रहे थे। अब मैं यह बताना चाहता हूं कि यह धूप घड़ी सिर्फ आइसबर्ग का एक सिरा है। नजर के सामने ही बड़े रहस्य छुपे हुए हैं। उदाहरण के लिए हमने घोड़ों में से एक के नीचे शाश्वत समय पालक की नक्काशी को पाया। दूसरे घोड़े के नीचे क्या है? एक बड़ा आश्चर्य, भगवान बुद्ध। बुद्ध को हिंदू मंदिर में क्यों घेरा गया है? इस मंदिर में कोई अन्य बौद्ध नक्काशी नहीं है, तो इसे गुप्त रूप से क्यों घेरा गया है जो आकस्मिक आगंतुकों की आंखों से छुपा हुआ है? बुद्ध का यह हस्त संकेत प्राचीन मूर्तियों में भी दुर्लभ है। इस हाथ के संकेत को ज्ञान मुद्रा कहा जाता है, जिसका अर्थ है ज्ञान या बुद्धि का प्रतीक। वह किस ज्ञान की ओर इशारा कर रहे हैं? वह दूसरी तरफ के शाश्वत समय पालक से कैसे जुड़ा है? यदि आप इसे और अधिक डिकोड करने का प्रयास कर रहे हैं तो इन बिंदुओं पर विचार करें। एक काला शब्द का अर्थ न केवल अतीत, वर्तमान या भविष्य में समय है, बल्कि इसका गहरा वैज्ञानिक अर्थ भी है। प्राचीन संस्कृत और तमिल ग्रंथ कुछ दिलचस्प दिखाते हैं। एक दिन जो 24 घंटे का है, उसे काल की 60 इकाइयों में बांटा गया है। अतः काल की एक इकाई 24 मिनट के बराबर होती है।
दो, बौद्ध कालचक्र नामक एक जटिल और गूढ़ शिक्षा का उपयोग करते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ है समय का पहिया। कालचक्र तंत्र के नाम से प्राचीन ग्रंथ में दो पहियों, बाहरी चक्र और आंतरिक चक्र का वर्णन है। तीन, यहाँ कुछ और देवी देवता हैं जो पास में उकेरे गए हैं, जो आपको आगे समझने में मदद करेंगे। ये देवता कौन हैं और उन्हें पास में ही क्यों उकेरा गया है? इन बिंदुओं को डिकोड करने से आप बड़े रहस्यों तक पहुंच जाएंगे। हो सकता है कि रहस्य नजर के ठीक सामने छिपा हो। इस वीडियो को फिर से देखने का प्रयास करें और जो आपको मिला उसके बारे में कमेंट सेक्शन में लिखें। मैं प्रवीण मोहन, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि भारत को अभी-अभी अपनी नई सबसे पुरानी धूप घड़ी मिली है। मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।